अब आटा गुलना सिखा रहा हूं सबसे पर आटा को छानेंगे पानी डालेंगे पानी हल्का कौसा होना चाहिए नहीं तो डिरेक्ट भी आज़कल डाल सकते हैं क्योंकि फिल्टर का पानी वैसे हल्का कौसा ही होता है इस को इस तरह डालने के बाद कि रहना है इसको इस तरह लहाते रहें दो आटे को पहले पानी अच्छी तरह ला लों अच्छी तरह लो ठाकि पानी इसके अंदर मिक्स होते कि रख़ो नमकीं दालते हैं आप तो थोड़ा सा ड़ता दहूंकि बीना नमक के इसको आटे को गून रहा हूँ अब पानी नहीं डालने हैं तो कहीं जहाँ कि पानी ज़यदा होजे और आप अठे को अच्छी तरहें न गूंप आप तो पहले थोड़ा से मिक्स कर लें इसको जैसे से पानी की दूरत होगे हम वैसे इसमें डालते जाएंगे दीक अफ़ा टाय रहा हुआ अ अब उसके पानी की दूरत है है अब पानी की दूरत है कि अच्छी तरह नहीं जाएख अच्छी तरह रहा है इसको मिक्स करनाएंगे में जो हाथ पर लग दोब आ पानी जैसे से आपने आप इसमें पानी सोस देजा है अपने के बाद आटा भी आपका बढ़ी होटा है तो अपनी को सब्सक्राइब अच्छा बनेगा इसका थोड़ा सब्सक्राइब अच्छा पानी ले आपके तो आपके यह अच्छा पानी दे रहा है असके हाथ से लाना है ऐसे नहीं कि आपने पूर से चला लेना है मोट आठा भाड उचषेा और दो तो आपानी की अग detect हो तो अगल्सक्राना चक्राइब क्राइब कर्षा लगानए तो अच्छा फी और परभी काशिक तो आपके टॉन McKayist कि अच्छा आठा हाथ में सुखा लेगी कि लास्ट में सुखा लेगा इसको तारने आप में शित्रा है ताकि हाथ भी आपके अच्छी तरें क्रीम हो लेगा कि अच्छी अच्छी तरे आएगा इसे डगर देंगे कि दस पंदरा मेंट के लिए चोड़ देंगे उसके बास के रोटी बनाएंगे हम अब आपको आटा हमारा त्यार हो गया है आपको इसकी रोटी बनाता हुआ होगा इलकुल फुली हुझा एगी पेड़ा बना लिया है इदर तब गरम करना स्टार्ट कर दिया वासपतल अगी गरम कर रहा हूं और एक रोटी बनाकर आपको दिखा रहा हूं इस बिल्कुल फूली होई आएगी आएद दोट्यू है को भी तुवली बना रहा हूं और इसको मैं आपको बनाकर दिखाऊंगा जो मैंने वी आट आएगी बना था बिल्कुल लाया बनार देखो देखो एक बड़ी अलगाया विए फिर बिल्कुल ब्लें को रोटी बना दिया आधनकर ठी आधना इंव अब आपकी रोटी त्यार है थैंक्स पर वाचिंग मैं यूट्यूब वीडियो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब माई चैनल थैंक्स